नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं grow my India YouTube channel. एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ। और दोस्तों, अभी मैं हूं जमुई जिले के सिमरतल्ला के समीप एक गांव में, जहां पर ब्लैक बंगाल बकरी की फार्मिंग हो रही है। बहुत सारे हमारे भाई जो ब्लैक बंगाल बकरी की फार्मिंग करना चाहते हैं, उनकी सुई अटक जाती है कि भाई ब्लैक बंगाल बकरी की फार्मिंग करेंगे तो इनकम कितनी होगी और बकरी का चयन कैसे करेंगे, किस तरह की बकरी का उसमें हम चयन करेंगे। क्योंकि गाँव में जाते हैं तो बहुत सारी छोटी छोटी बकरियाँ नजर आती है, हालांकि वो विक्षिप्त होती है। तो क्या पहचान होनी चाहिए बकरी की जिसे वो फार्मिंग कर सके और मुनाफा कमा सके। सारी वीडियो इसी बात के ऊपर केंद्रित रहने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। और हमारे साथ हैं अनुभवी किसान ओमकार सर, जो सारी जानकारी आपको देंगे आज की वीडियो में। तो स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी नीरज जी बहुत बहुत स्वागत है और बाबा के नगरी में ऊपर वाले की देन है कि हम लोग इकट्ठे हो चुके हैं।
बिल्कुल ही काफ़ी दूर यहाँ पर हम लोग आए हैं वीडियो बनाने के लिए। जमुई का एक छोटा सा गाँव है यहाँ पर और ब्लैक बंगाल बकरी की फार्मिंग हो रही है। काफ़ी बढ़िया यहाँ की बकरी हमको लगी, आपको भी लगी होगी काफ़ी अच्छी यहाँ की बकरियाँ। तो सर बताइए कि बहुत सारे हमारे युवा मित्र जो खास करके ब्लैक बंगाल बकरी की फार्मिंग करना चाहते हैं और Commercial Goat Farming करना चाहते हैं और उससे आमदनी प्राप्त करना चाहते हैं, बेहतर आमदनी प्राप्त करना चाहते हैं, तो कैसे वो कर सकते हैं, इसके ऊपर कुछ बताइए हमारे दर्शकों को।
देखिए सर, ब्लैक बंगाल बकरी हमारे यहाँ का लोकल ब्रीड है, पहली बात। हमारे क्लाइमेट में सेटलमेंट है, दूसरी बात। अब सवाल है कि इनका ग्रोथ कैसा, फार्मिंग के लिए कॉमर्शियल फार्मिंग जो हम लोग गोट का करते हैं उसमें इसका चयन कौन से ब्रीड, ब्रीड तो ब्लैक बंगाल ही है, लेकिन उसमें किस टाइप की बकरियों को हम सेलेक्ट करें, ये बहुत अहम बिंदु है, सब कुछ इसी पे निर्भर है।
क्योंकि सब कुछ इसी पर निर्भर है।
अब तो छोटी छोटी बकरियां जैसे कि आप ले लेते हैं, कोई छः महीना की बकरी है प्रेग्नेंट है, कोई आठ महीना की है प्रेग्नेंट है, तो जो खुद छोटी है तो उसका बच्चा कैसा होगा। इसलिए यहाँ पे एक बहुत बढ़िया उपलब्धि आया है जो गोट फार्मर के लिए, नए गोट फार्मर हमसे सीखेंगे कि बकरी कैसा सेलेक्ट करें। तो अभी मैं आपको दिखला रहा हूँ बकरी को, देखिए ये बकरी है,
तीन बच्चे को सर ये दी है। अनुज जी जो यहाँ के ऑनर हैं, इस फार्म का ऑनर है, उन्होंने बताया कि पंद्रह दिन का ये बच्चा है, ब्लैक बंगाल नस्ल का है और गांव के जो बोतू होते हैं उससे ये मीटिंग करवाए हैं
तो हाँ, अभी ये जो बकरी आप देख रहे हैं, नज़दीक से देख लीजिए इसको, इसका कद काठी बढ़िया है, पेट बड़ा है, फुल्ली एडल्ट बकरी है, तभी इसने तीन बच्चे को जन्म दिया है और चार दांत में है।
और शायद चार दांत में है सर।
तो कहने का मतलब यंग ब्लड है। तो ये ऐसा क्यों हुआ? और इसके जगह पे एक दूसरी बकरी को देखिए जो यहाँ बैठी है, एक बच्चे को जन्म दी है, एक बच्चे को जन्म दी है।
अब दोनों बकरी को समतुल्य करें, एक जगह जाकर के दोनों को देखिए, इस बकरी में और इस बकरी में क्या अंतर है।
काफ़ी अंतर है, बहुत अंतर है, काफ़ी छोटी है, काफ़ी कम उम्र में ये माँ बनी है।
हाँ, तो आखिर ये हमारा जनरेशन जो ब्लैक बंगाल का छोटा माना जा रहा है, कारण है, हाँ, कारण ये है कि ये बकरियां चरने जाती है, छः महीना का होता है, बोतू इसके पीछे लग जाता है और ये प्रेग्नेंट हो जाती है।
इसकी सबसे बड़ी वजह यही है, क्योंकि इसका गुण कहे या अवगुण कहें, छः महीना में ये हिट में आ जाती है।
हाँ, छः से आठ महीना में हर बकरी आती है, दुनिया की हर ब्रीड छः से आठ महीने में आ जाती है। जो मध्यम वर्ग की बकरियां हैं, जैसे कि आप हमारे पास तो कई नस्ल है, तो वहाँ की बात नहीं करेंगे, हम यहाँ की बात करेंगे। ब्लैक बंगाल और ख़ास करके बरबरी छः से आठ महीने में हिट में नॉर्मल आ जाती है बकरियाँ। तो उस समय हमारा काम है कि इस बकरियों को मीटिंग होने से बचाना है।
यानी कि जो पठिया है तो कितने दिन तक उसको बचाना पड़ेगा,
हाँ, कम से कम दस से बारह महीने,
यानी कि दंत जाए, दांत उसका दो दांत हो जाए तब उसकी मीटिंग जरूरी है।
दो दांत हो जाए तब तो ऑल the best है, लेकिन कम से कम उनको मीटिंग से हमको बारह महीने तक बचा लेना है। बारह महीने जब हम बचा लेंगे तो पठिया जो है सुडौल बन जाएगी। जैसे कि तीसरा बकरी हम आपको दिखलाने जा रहे हैं, देखिए ये पठिया है, ये अभी प्रेग्नेंट है और फुल्ली दस महीने बारह महीने की पठिया है। इसका कद काठी ठीक है और ये आगे जा कर के ऐसी बकरी बन जाएगी। तो जैसा कि हम आपको बताएं बकरी का चयन करने के बारे में, तो दूसरी बकरी यहाँ पे ये देखिए, इस बकरी ने पिछले बार तीन बच्चे दी थी, इस बार दो बच्चे दी है। तो इस टाइप की बकरी अगर हम चयन करते हैं गोट फार्मिंग में तो निश्चित है कि हमें लाभ का आशा रहेगा।
और कहा जाता है सर, चूँकि आपके पास लंबा अनुभव है बकरी पालन का, और लोग कहते हैं कि ब्लैक बंगाल बकरी में दूध की कमी होती है, तो कहीं ना कहीं वही बात हो जाती है। अगर छः महीने में वो मीटिंग कर लेती है और लगभग दस ग्यारह महीने में अगर जब वो बच्चा दे दे तो फिर दूध की कमी तो होगी ही होगी, और वही बारह महीने में उसकी मीटिंग होगी तो और डेढ़ वर्ष में यानी कि पाँच महीने के बाद जो बच्चा देगी तो न तो उसमें दूध की कमी होगी ना और बच्चे भी काफ़ी पुष्ट होंगे।
बिल्कुल होगी, पुष्ट होंगे। जैसे सेम ह्यूमन का सिस्टम है, कम एज में कहीं कहीं आपने देखा होगा शहरों में बोर्ड लगा होता है, आज अब तो नहीं है, लेकिन इससे पहले कुछ दिन हम कहीं कहीं बोर्ड में देखते थे, बच्ची को बच्चा होना कैसा अन्याय है। आखिर क्यों? जो खुद पठिया है और वो प्रेग्नेंट हो जाती है तो बच्ची कैसे देगी? बच्चा देगी तो उसका थन का विकास नहीं होगा, दूध नहीं होगा, बच्चा कमजोर होगा, वो खुद विकसित नहीं है तो कैसा बच्चा देगी?
शरीर का विकास भी तो नहीं होगा, जो खुद विकसित नहीं है तो बच्चा क्या उसका विकसित होगा,
हाँ, इसलिए ब्लैक बंगाल का चयन करें तो अच्छी बकरियों का चयन करें जो कद काठी में अच्छी हो, और अगर वैसी बकरी मिलती कम है तो ऐसी स्थिति में उस नस्ल की पठिया को आप उठाएं, उस टाइप की बकरी की जो पठिया है उसको उठा लें और उसको आप मीटिंग से दस महीने बारह महीने बचा लें।
थोड़ा सा लंबा समय लगेगा।
हाँ, समय लंबा लगेगा, तो समय तो लंबा लगेगा। बकरी पालन का निचोड़ है कि दो से ढाई साल के बाद ही आपको प्रॉफिट देना है, तो दो से ढाई साल में हम उसको तैयार कर ले और डेढ़ साल के बाद वो बच्चा देगी तो उसका बच्चा अच्छा आएगा।
यहाँ पर तो लगभग दस मदर गोट है, काफ़ी बढ़िया नस्ल की, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की बकरियाँ हैं यहाँ पर, जो हमारे दर्शक देख पा रहे होंगे। बच्चे भी अच्छी खासी संख्या में यहाँ पर आए हैं। तो जो भी चार पाँच महीने के बाद इनको इनकम होगा जो मेमने से, क्या करेंगे कि इनको और एक्स्ट्रा इनकम हो सकता है?
देखिए सर, अभी इनके पास सबसे बड़ा कमी है एक तो प्रशिक्षण की, जो कि इनको जानकारी नहीं था कब टीकाकरण करें और कब टेक्निकल जानकारी नहीं है टीकाकरण कब करें, कौन सा टीकाकरण कब लगाएं और कब कैसे डिवार्मिंग करें, उसके बारे में हमने इनको जानकारी दिया है।
टेक्निकल जानकारी इनके पास नहीं है,
दूसरी बात, इनके पास ब्रीडर का अभाव है। आने वाले समय में हमने इनको गाइड किया है कि आप एक ब्रीडर लें बड़े नस्ल में, जो जखराना भी हो सकता है, बतीसा भी हो सकता है, गुजरी भी हो सकता है, क्योंकि इनके पास बड़े फ्रेम की बकरियां हैं, और उससे इनका मीटिंग कराएं, उससे भी इनका आइट आपका नस्ल सुधार हो जाएगा, क्रॉस ब्रीड पे आ जाएंगे, बच्चे अच्छे आएंगे।
यानी कि जो बच्चे इनके पाँच महीना में अगर पाँच हज़ार में बिक रहे हैं, वही पाँच महीने में जो क्रॉसब्रीड के बच्चे हैं सात से आठ हज़ार में बिकेंगे, यानी तीस से चालीस परसेंट इनकी आमदनी में इजाफा होगा।
हाँ, सात से आठ हज़ार में बिकेंगे। हाँ, तीस से पैंतीस परसेंट आमदनी में इजाफा होगा आपको ब्रीडर के मीटिंग से। प्लस में इस गांव में, इस इलाके में अभी तक कोई गोट फार्मिंग नहीं किया है, जो कि अनुज जी किए हैं। तो जो ही इनके पास एक ब्रीडर आ जाता है तो ब्रीडर भी एक आय का साधन बन जाएगा। जब इनके बच्चे अच्छे आएंगे तो इनके अगल बगल के लोग जो बच्चे को देखेंगे, बकरियों को तैयार होते देखेंगे, तो वो लोग भी अपनी मीटिंग कराने के लिए बकरी को इनके पास लाएंगे।
यानी कि, कि अगर ब्रीडर उन्नत नस्ल का इनके पास हो जाए या लेकर आ जाए तो खुद की बकरियों का तो मीटिंग करवाएंगे ही उससे, अगल बगल जो भी लोग हैं जो एक दो की संख्या में बकरी पालन कर रहे हैं और उनका भी उद्देश्य है कि नहीं चलिए हमारे बच्चे जो हमारे बकरी के बच्चे प्राप्त हो वो भी काफ़ी बढ़िया हो, तो अच्छे वजन में हो।
बिल्कुल बढ़िया हो, अच्छे वजन में हो।
चूँकि इनका रिजल्ट देखेंगे तो देख करके वो भी कहें, सोचेंगे भाई कि नहीं भाई हमारा भी बकरी का इस तरह का वजन होना चाहिए, तो आएंगे यहाँ पर मीटिंग कराने के लिए तो कुछ ना कुछ तो पैसा ये देंगे, तो उससे भी इनकम एक्स्ट्रा हो सकती है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल देंगे। हाँ, वो एक इनका आय का स्रोत बन जाएगा और बहुत अच्छा फार्मिंग इनका डेवलप करेगा। तो Commercial Goat Farming का मकसद ही यही है हमारा कि क्रॉस ब्रीड, संकर नस्ल, संकर नस्ल में ज्यादा मुनाफा, कम समय और अच्छा बचत। और बचत तो इनका हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि इनकी फुल्ली बकरियां चराई पे है।
चराई पर एक पैसा खर्च नहीं है, यानी कह सकते हैं दोस्त कि बिना किसी खर्च के ये बकरी पालन कर रहे हैं। कमेंट करें, बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे कि ऐसा संभव नहीं है, लेकिन भैया ऐसा संभव है, हो सकता है यहाँ पर अगर आपके यहाँ चराई युक्त भूमि हो तो फिर, और आपके पास समय हो तो लेकर जाइए, काहे के लिए पैसा खर्च होगा।
बिल्कुल, चराई तो बकरियों के लिए सबसे मुख्य बिंदु रहा है, बकरियां चराई के लिए ही बनी है। अब तो बिजनेस का माध्यम है, लोग शौकिया तौर पे स्टॉल फीड पर रखे हुए हैं, तो उसमें तो खर्च होगा और इनका पूरा फैमिली का सपोर्ट है। ये जो है पूरे फैमिली के साथ लगे हुए हैं और दिन दूना रात चौगुना ये बढ़ेंगे, ऐसा हमें ऊपर वाले से दुआ है।
यानी कि अनुज जी से जब बात हुई तो उन्होंने बताया कि लगभग दो सौ या सौ की संख्या हमको बकरे ये मदर गोट की करनी है और इसी बकरी से करनी है, तो जिस उद्देश्य से ये बकरी पालन कर रहे हैं, क्या उन उद्देश्य की पूर्ति इनकी हो जाएगी?
हाँ बिल्कुल हो जाएगी। इनको लगभग जो है ढाई साल का अवधि लगेगा, जिसमें एक साल बीत चुका है, डेढ़ साल का अवधि और लगेगा, तब तक ये जो है जो अपना लक्ष्य का इन्होंने निशाना साधा है उस लक्ष्य पे ये पहुंच जाएंगे।
और दोस्त हमारे साथ अनुज जी भी आ चुके हैं। तो अनुज जी ये बताइए कि बाबा ने बहुत सारी बात बताई आपके विषय में भी, आपके फार्मिंग के विषय में भी बताई। तो बाबा यहाँ पर आए हैं, ओमकार सर यहाँ पर आए हैं, तो कुछ आपको बताए हैं या नहीं बताए हैं?
सर तो आए तो बहुत कुछ जानकारी दिए सर, ऐसा बात नहीं है जैसे कि वैक्सीन का, डिवार्मिंग का, कैसा रख रखाव रखना चाहिए, कैसा क्या करना चाहिए, बहुत सारा नॉलेज दिया है। और जो है हमने ट्रेनिंग नहीं लिए हैं तो सर बोला है जो कि आप चिंता मत कीजिए, हमसे जुड़ गए हैं तो आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा, हम हैं मतलब जो जब कोई ज़रूरत पड़े तो कॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा।
यानी कि जो भी यहाँ पर आए हैं तो समझाए हैं तो आपको अच्छा लगा है और आपको लग रहा है कि जो ये बात समझाए हैं अगर उसको फार्मिंग में लागू करते हैं तो सफलता निश्चित मिलेगी।
बिल्कुल सर, जैसा सर ने बोला है अगर इनका बात का चयन किए तो सफलता हंड्रेड परसेंट होना है, कोई दिक्कत नहीं, इसमें कोई रोकने वाला नहीं है। ये तो करता है मतलब जो है हंड्रेड परसेंट मतलब जो सफलता मिलेगी, जैसा सर ने बताया, वैक्सीन का बताया, डिवार्मिंग का बताया, तो और क्या चाहिए। बकरी का तो छोटा मोटा सा मतलब जो बीमारी होता है, यही दस्त, यही पतला पैखाना, यही सब मतलब जो होता है, मोर्टेलिटी होता है।
यानी कि समस्या के बारे में जो बकरी पालन के दौरान समस्या आती है उसके उससे भी बाबा ने आपको अवगत कराया है। जो बकरी पालन के दौरान जो समस्या आती है उससे भी अवगत कराया है या नहीं कराया है सर ने?
हाँ सर, स, स, समस्या का सब वो करवाया है सर ने, मतलब जो सारा चीज़ बताया है बकरी के बारे में, मतलब जो कैसा क्या कर।
और आपकी कमी के बारे में भी बताएं।
हाँ मेरा कमी जो भी था वो भी बताया, मतलब जो कैसा क्या करना है, कैसा क्या खिलाना है, सब बताया है मतलब जो।
तो अनु जी, बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, आपके एरिया के भी बहुत सारे लोग, जो जमुई ज़िले में मैं वीडियो बना रहा हूँ उस एरिया से भी बहुत सारे लोग आपको देख रहे होंगे।
हाँ।
तो कंप्लीट एड्रेस हमारे दर्शकों को बताइए, कहाँ पर आपका फार्म स्थित है?
गांव ये ग्राम चरैया हुआ, थाना सिमुरतल्ला हुआ, जिला जम्बई जम्बई हुआ, बिहार का रहने वाले हैं।
बिहार के रहने वाले हैं। तो दोस्तों अनुज जी ने भी बताया और सर ने भी काफ़ी बेहतरीन जानकारी आपको दी ब्लैक बंगाल बकरी के ऊपर कि ब्लैक बंगाल बकरी का अगर फार्मिंग करना चाहते हैं और कैसे ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो किस तरह के बकरी का आपको चयन करना है, किस तरह से उसको रख रखना है, कितनी आमदनी उसमें आपको हो सकती है, हर तरह की जानकारी देने की कोशिश की गई है आज के वीडियो में। तो दोस्तों आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक के लिए।